Hi future birds, welcome back to my channel. So this is going to be a day in the life of NEET aspirant study vlog 4. So यहाँ पे टाइमर मैंने स्टार्ट कर दिया है स्टडी के लिए। एंड यहाँ पे ये रही मेरी टू do list and इसमें बहुत कम टास्क हैं, बाद में हम इसमें और भी टास्क ऐड करेंगे, तो एंड तक व्लॉग को ज़रूर देखना। एंड मैं lakshya batch में एनरोल्ड हूँ, तो यहाँ पे सबसे पहले मैं फर्स्ट टास्क करूँगी फिज़िक्स के। मेरे लास्ट टू लेक्चर्स जो हैं current electricity के, वो पेंडिंग थे, मैं उन्हें कंप्लीट करूँगी। एक लेक्चर मेरा काफ़ी हद तक पूरा है, थोड़ा सा बचा था, एंड जो लास्ट लेक्चर है वो मेरा कम्प्लीटली पड़ा था। सो गाइज़, मैं आपको एक और चीज़ बताना चाहती हूँ, मैं अपने नोट्स साथ साथ नहीं बनाती हूँ लेक्चर के, मैं जस्ट लेक्चर देखती हूँ, रफ कॉपी पे साथ साथ क्वेश्चन प्रैक्टिस करती हूँ एंड बाद में जो नोट्स होते हैं क्लास के उनके प्रिंट आउट्स निकाल लेती हूँ। सो ये चीज़ मुझे आपको बतानी थी। एंड यहाँ पे लेक्चर मेरा जो है वो चल रहा है। एंड आपको भी अगर इन नोट्स की pdf चाहिए तो मुझे ज़रूर बताना, मैं आपको किसी ना किसी तरीके से प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करूँगी। मैं आपको एक बार अपने नोट्स की दिखा देती हूँ, झलक दिखा देती हूँ कि कैसे हैं नोट्स। देखो क्लैरिटी इनमें बिल्कुल है, चाहे आपको video में लगे कि ये क्लियर नहीं है, बट बहुत अच्छे से नोट्स क्लियर, बहुत अच्छे से इनमें दिखाई देता है। एंड मैं सारे सब्जेक्ट्स के नोट्स प्रिंट ही निकलवाती हूँ। एंड यहाँ पे मेरा जो फिफ्थ लेक्चर था वो कंप्लीट हो चुका है and I have moved on the sixth lecture and ये भी कंप्लीट हो चुका है। एंड या सर की क्लासेस थोड़ी लंबी होती हैं, बट मुझे फिर भी कम टाइम लगता है बिकॉज मैं टू एक्स की स्पीड पे लेक्चर वॉच करती हूँ एंड नोट्स तो मैंने आपको बता ही दिया। तो यहाँ पे फाइनली मेरा फिजिक्स का 12th का बैकलॉग तो बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है, बट यार मेरी इलेवेंथ पूरी बैकलॉग में है, उसका भी मैं साथ साथ कर रही हूँ। तो यहाँ पे टाइम हो चुका है वन आवर नाइन मिनट्स। लगता नहीं है कि मैंने दो लेक्चर या वन एंड हाफ लेक्चर पूरा किया है, येस बिकॉज मैं नोट्स नहीं बना रही हूँ। एंड यहाँ पे मैं नेक्स्ट टास्क करने वाली हूँ अपना, एंड मैं आपको ये दिखा रही हूँ कि आज फोर फोर्टी फाइव पी एम पे alakh sir की एक क्लास है, संवाद होगा alakh sir के साथ। वो बैच के बारे में पूछेंगे कि बैच कैसा चल रहा है, कौन सा टीचर कैसा पढ़ा रहे हैं। एंड नेक्स्ट का टास्क जो है वो मेरा वो है बॉटनी को रिवाइज़ करना, बॉटनी के नोट्स को। लास्ट व्लॉग में मैंने जहाँ पे छोड़ा था मैं उससे आगे रिवाइज़ करूँगी बॉटनी के नोट्स को। ये मुझे थोड़ा सा रिवाइज़ करना बहुत बोरिंग लगता है बॉटनी के नोट्स को। हाँ, वैसे भी आपको पता होगा रुपेश सर की रेटिंग बहुत अच्छी है, तो रुपेश सर के नोट्स तो बहुत अच्छे से प्रिंट हो जाते हैं। ऐसे लगता है जैसे, अ, प्रिंट निकलवाए हों, अ, टाइप करके प्रिंट निकलवाए हों नोट्स। एंड उसके बाद अब मैं करने जा रही हूँ यहाँ पे अभी जो human health and diseases chapter है उसको रिवाइज एंड उसके डी पी पीज प्रैक्टिस करूँगी मैं, क्योंकि उसकी मैंने एक भी डी पी पी अटेंड नहीं किया है। तो यहाँ पे ये देखो, ये जूलॉजी के नोट्स हैं, ये भी बहुत क्लियर है। And now I am revising this notes and then I will be solving its D P P. Four D P Ps हैं इसकी। एंड ये मैंने आपको नोट्स दिखाए हैं मेरे कि अगर आपको इनकी pdf चाहिए तो मुझे बता सकते हो। एंड ये नोट्स अभी आगे पीछे लगे हुए हैं बिकॉज अभी मैंने इनको सेट करके स्टेपलर नहीं किया है, ये अभी पेपर बोर्ड में मैंने ऐसे ही रख रखे हैं, सभी मिक्स हैं सारे सब्जेक्ट्स के, देखो बीच में बॉटनी के हैं। तो यहाँ पे वन आवर फिफ्टी मिनट्स हो चुके हैं मुझे करते करते एंड मैंने पूरे अच्छे से रिवाइज़ किया एंड इसके डी पी पीज़ को सॉल्व किया।
तो आगे चलते हैं अभी। ये देखो मैंने आपको छोटा सा शॉर्ट दिखाया है डी पी पीज़ का और यहाँ पे मैंने आपको दिखाया कि मेरी फोर की फोर डी पी पीज़ कंप्लीट हो चुकी हैं। अभी नेक्स्ट मैं आ चुकी हूँ उसके ऊपर hydrocarbons की क्लास एलेवेंथ केमिस्ट्री के ऊपर। एंड यहाँ पे ये कि मैं hydrocarbons को पेस सीरीज़ से कवर कर रही हूँ physics wallah के यूट्यूब चैनल से, जो कि फ्री है। एंड यहाँ पे pankaj sir पढ़ा रहे हैं। He is the best organic teacher, मुझे यही लगता है। बहुत अच्छे से समझ आता है। एंड नोट्स भी टू द पॉइंट है, बातें भी टू द पॉइंट है, because रिकॉर्डेड लेक्चर कोई टाइम वेस्ट नहीं होता इसमें। एंड मैं रोज़ के एक लेक्चर लगाती हूँ। आज मैंने यहाँ पे दो लेक्चर्स लगाए हैं hydrocarbons के और यहाँ पे two hour forty seven minutes हो चुके हैं पढ़ते पढ़ते। एंड यहाँ पे मैं आपको टू डू लिस्ट दिखा रही हूँ। नेक्स्ट मैं करने वाली हूँ plant kingdom का एक लेक्चर, जो कि मैं कर रही हूँ अर्जुना बैच, जो कि मुझे फ्री मिला lakshya batch से, वहाँ पे Tarun sir से, वो भी बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। एंड यहाँ पे मेरे दो तीन लेक-, तीन लेक्चर पड़े हैं चैप्टर को ख़त्म होने में। एंड यहाँ पे मेरा लेक्चर जो है वो फिनिश हो चुका है। एंड यहाँ पे सर ने काफ़ी अच्छा पढ़ाया, मुझे बहुत अच्छा लगा। Um, three hour twenty nine minutes यहाँ पे हो चुकी हैं पढ़ते पढ़ते। एंड मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, मेरे पास hydrocarbons के नोट्स नहीं थे, इसलिए मैंने आपको नहीं दिखाए। संडे था, शॉप बंद थी, इसलिए मैंने नहीं प्रिंट निकलवाए। कल मंडे है, कल को मैं नोट्स निकलवा के आपको दिखा दूँगी hydrocarbons के भी, और मैं कल अच्छे से रिवाइज़ भी करूँगी नोट्स को, एक बार गो थ्रू होंगी सारे नोट्स से, बिकॉज एल्केन्स कंप्लीट हो चुका है एंड एल्कीन भी स्टार्ट हो चुका है। एंड यहाँ पे मैं पंजाब से हूँ, तो हमें एक सब्जेक्ट है कंप्यूटर, उसका हॉलीडे होमवर्क ये था कि मुझे इसके क्वेश्चन आंसर्स को फेयर नोटबुक पे राइट करके लेके आना है। So that is what I am doing. मेरे बोर्ड्स के एग्ज़ाम में कंप्यूटर का एग्ज़ाम भी होना है, तो इसकी कॉपी बनानी बहुत ज़रूरी है।
एंड मैं इसको फोर फोर्टी फाइव तक करूँगी, जब तक alakh sir के संवाद वाला जो लेक्चर है वो स्टार्ट नहीं हो जाता। एंड चलो देखते हैं कितना पूरा होता है। एंड यहाँ पे alakh sir के संवाद वाली जो video है, लेक्चर है, वो स्टार्ट हो चुका है। एंड यहाँ पे एंड भी हो चुका है। बस यही था इसमें कि कैसा रहा, कैसा चल रहा है बैच, फिज़िक्स कैसे चल रही है आपकी, बॉटनी कैसे चल रही है, वो सब पूछा सर ने। एंड यहाँ पे मेरी जो टू डू लिस्ट है वो ख़त्म हो चुकी है। सो अब मैं अपनी मर्ज़ी से करूँगी जो मुझे करना है। जैसे यहाँ पे मेरा जो s h m है वो बिल्कुल कंप्लीट होने वाला था, लास्ट व्लॉग में आपने देखा होगा, तो ये कंप्लीट होने वाला था। दैट इज़ वाई मैं इसको पूरा कंप्लीट कर दूँगी s h m को। थोड़ा सा बचा है मेरे ख्याल से, एक या एक घंटे के आसपास का लेक्चर बचा है, तो मैं इसको पूरा कर लूँगी। एंड ये मेरा यहाँ पर पूरा हो चुका है s h m। फाइनली बहुत लंबा चैप्टर था ये, बड़ी मुश्किल से पूरा हुआ है s h m मेरा। एंड यहाँ पे पढ़ते पढ़ते मैं आपको टाइम दिखा देती हूँ। यहाँ पे टाइम हो चुका है four hour five minutes. And बीच में टेन मिनट्स की सर ने ब्रेक दी थी बिकॉज ये लाइव लेक्चर था, दैट इज़ वाई मेरा थोड़ा सा टाइम वहाँ पे बच गया। एंड uh, मैंने यहाँ पे locomotion and movement ख़त्म किया था लास्ट वाले लेक्चर में, लास्ट वाले उसमें व्लॉग में। एंड अब मैं इसकी एन को एक बार अच्छे से रीड करूँगी। एंड इसके बाद मैं आपको बताती हूँ मैंने क्या किया। तो यहाँ पे एन सी रीड की मैंने सबसे पहले। देन यहाँ पे फोर और थर्टी फोर मिनट्स मुझे ऑलरेडी हो चुके थे। देखो topics मैंने इतने कवर किए हैं, पर टाइम इतना कम होता है, ऐसा लग रहा था टाइम ऐसे आगे बढ़ ही नहीं रहा। एंड यहाँ पे मैंने हाइड्रोकार्बन की एन को कवर करने का सोचा तो मुझे यूट्यूब पे ये video मिली अनअकैडमी से। पहली बार मैं ये सर से पढ़ूँगी। एंड यहाँ पे इन्होंने एन को लाइन बाय लाइन समझाया था, लिखा हुआ था सब बार, पर उतना अच्छे से नहीं समझाया, बट कोई बात नहीं, ठीक था, मेरी एन फिर भी कवर हो गई। एंड यहाँ पे फाइव आवर हो चुके हैं बिल्कुल एग्जैक्ट मुझे पढ़ते पढ़ते। एंड यहाँ पे मैं pw की लाइब्रेरी से मॉड्यूल निकालूंगी हाइड्रोकार्बन का और उसको प्रैक्टिस करूँगी। तो यहाँ पे ये देखो मॉड्यूल को मैं प्रैक्टिस कर रही हूँ, जितने क्वेश्चन एल्केन तक के होंगे मैं कर लूँगी, बिकॉज एल्कीन अभी मेरा कंप्लीट नहीं हुआ है। एंड यहाँ पे सिक्सटी टू क्वेश्चन तक थे, सिक्सटी वन तक थे एल्केन के, वो मैंने कंप्लीट किए। एंड यहाँ पे five hour twenty seven minutes हो चुके हैं, आधा घंटा आधा घंटा ही लगा लगभग मुझे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने में। एंड अब मैं इस व्लॉग को यहीं एंड करूँगी। देखो देखने में ऐसे लग रहा है five hour twenty seven minute से पढ़ी हूँ, क्योंकि मेरे पास नोट्स नहीं थे रिवाइज़ करने के लिए, जो कि मैं कल प्रिंट निकलवा लूँगी, तो मैं कल उनको अच्छे से रिवाइज़ करूँगी। बट ठीक है, topics तो मैंने वैसे भी काफ़ी कवर कर लिए है। मैंने इलेवेंथ फिज़िक्स भी की, 12th फिज़िक्स भी की, मैंने इलेवेंथ की बॉटनी भी की, 12th की बॉटनी भी की, इलेवेंथ की जूलॉजी भी की, 12th की जूलॉजी भी की, एंड केमिस्ट्री मैंने सिर्फ इलेवेंथ की की है। बट ठीक है, जितना किया I am satisfied from it. धीरे धीरे मैं अपनी स्टडी आवर्स को बढ़ाऊंगी, बिकॉज एकदम से मुझे आदत नहीं लगती ना ऐसे मैं एकदम से टेन आवर्स स्टडी करने लग जाऊंगी। So this was my vlog. आप मुझे बताना आपको व्लॉग कैसा लगा कमेंट बॉक्स में, एंड अगर व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं डालती रहूँगी। So thank you all, bye bye.